नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। दिल्ली के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अगर दिल्ली की कुर्सी पर विराजमान होना है तो UP के तख्त को बड़ी मजबूती से जीतना होगा। सीधे शब्दों में अगर कहूं तो कहा जाता है कि दिल्ली जीतने के लिए UP जीतना जरूरी है। UP आप जीतेंगे तभी आप दिल्ली पर विराजमान हो सकते हैं। और फिलहाल मौजूदा वक्त में UP जैसे देश के सबसे बड़े सूबे की कमान है Yogi आदित्यनाथ के हाथ में, जिनके बारे में जो देश का विपक्ष है वो एक हवा बहाने की कोशिश कर रहा है, वो भी उल्टी दिशा में, कि 2024 में अगर Modi जी प्रधानमंत्री बने तो फिर Yogi आदित्यनाथ को UP की कुर्सी से हटा दिया जाएगा, सत्ता से बेदखल कर दिया जाएगा। लेकिन प्रधानमंत्री Modi जिस तरीके से Yogi आदित्यनाथ की तारीफ कर रहे हैं, उसे देखकर तो ऐसा लगता है कि मौजूदा वक्त में अगर प्रधानमंत्री Modi किसी के ऊपर सबसे ज्यादा विश्वास करते हैं तो वो Yogi आदित्यनाथ ही हैं। जिस तरीके से प्रधानमंत्री Modi ने स्वच्छता अभियान चलाया है, उसी तरीके से UP में Yogi आदित्यनाथ ने भी एक सफाई अभियान चलाया है। खुद प्रधानमंत्री Modi से सुनिए किस तरीके का जो सफाई अभियान है वो उत्तर प्रदेश में चला हुआ है।
आप तो जानते हैं मैं 2014 से काम में लगा हूं, स्वच्छता अभियान, सफाई कर रहा हूं। देश साफ सुथरा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? स्वच्छता होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? और हमारे Modi जी और हमारे Yogi जी भी सफाई कर रहे हैं, वो भी सफाई होनी चाहिए ना। दुर्गंध आती है तो नींद आती है क्या? तो दुर्गंध हटानी पड़ती है ना। तो Yogi जी वो काम भी बड़े अच्छा कर रहे हैं। और ये सफाई होने के कारण अब उत्तर प्रदेश में निवेश का माहौल बना है। लोग विश्वास के साथ उत्तर प्रदेश में उद्योग धंधे के लिए रुपये लगाने के लिए तैयार हुए हैं।
UP आज देश का दूसरा सबसे बड़ी इकोनॉमी बन चुकी है। उत्तर प्रदेश दूसरे नंबर पर आता है। रेवेन्यू सरप्लस स्टेट हो चुका है उत्तर प्रदेश, वो भी तब से जब से Yogi आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश की कमान संभाली है। उससे पहले ये राज्य अक्सर कर्ज के बोझ तले दबा रहता था और निवेश की तो बात ही छोड़ दीजिए, निवेश जो उद्योग करता थे, उद्योग तो लगाने की बात कोई सोचता ही नहीं था। लेकिन आज उत्तर प्रदेश में उद्योग लगाने के बारे में लोग सोचते भी हैं और विकास करने के बारे में लोग सोचते भी हैं और उद्योग लगातार लगाए भी जा रहे हैं। यही कारण है कि उत्तर प्रदेश आज सरप्लस स्टेट बन चुका है और उत्तर प्रदेश से Yogi आदित्यनाथ ने जिस तरीके से बदमाशों और माफियाओं की सफाई की है, उसके Modi भी मुरीद हो चुके हैं। और जो खबरें लगातार आ रही हैं विपक्ष की तरफ से, उन्हें देखिए और एक तरफ Modi जी का ये भाषण देखिए, Modi जी के विचार देखिए Yogi आदित्यनाथ के बारे में क्या है, उसके बाद फैसला करिएगा और कमेंट कर जरूर बताइएगा आपको ये खबर कैसी लगी। नमस्कार।